characteristics of synthetic fiber तो इसकी कुछ विशेस्ता हैं कौन-कौन सी खासियत है synthetic fibers की बाकी जो अलग fiber होते हैं natural fibers से उससे और इसके मुकाबले इसकी क्या खासियत है यह हम पढ़ेंगे इसके बारे में पहला है हमारा synthetic fibers are very strong synthetic fibers क्या होते हैं काफी मजबूत होते हैं rather than cotton fibers मतलब cotton fiber के मुकाबले क्या होते हैं synthetic fibers काफी मजबूत होते हैं synthetic fibers are more durable यह ज़्यादा दिन चलते हैं cotton fiber के मुकाबले synthetic fibers absorb very little water यह क्या होते हैं काफी कम water absorb करते हैं और बहुत जल्दी dry हो जाते हैं अगर water कम absorb करेंगे तो सुखेंगे भी जल्दी बट cotton में ऐसा नहीं होता है तो यह हमारा third point था fourth point क्या बोलता है synthetic fibers are wrinkle resistance यह बहुत जल्दी नहीं सुकरते हैं यह क्या होते हैं सुकरते ही नहीं है पहली बात तो इसमें प्रेस की जरूत नहीं पड़ते हैं बट cotton क्या होता थोड़ा roughly होता है synthetic fibers are not attacked by moths इसमें कीडे नहीं लगते हैं और कोई छोटे मोटे chemical लग जाए तो वो भी क्या होता resistant कर देता है बट क्या होता है cotton ऐसा नहीं कर पाता cotton में कीडे भी भोजल्दी लग जाता है क्योंकि वो कहें एक natural substance है synthetic fibers do not shrink shrink का मतलब क्या होता है गर हम cotton fiber को दोह देती है तो थोड़ा सिकूर सा जाता है छोटा हो जाता है बट ऐसा यहां पर synthetic fiber में नहीं होता है synthetic fibers are less expensive and readily available synthetic fibers क्या होता है company के industries में बनता है तो यह क्या होता है less expensive है और natural fibers को में natural sources से लेना पड़ता है जिसके वज़े से वो काफी costly हो जाता है तो इसलिए हैं पर 9th point बोला गया है synthetic fibers are less expensive and readily available बहुत असानी से available हो जाता है 10th point हमारा clothes is made from synthetic fibers are easier to maintain यह सारी चीज़े देखके आपको लग रहा होगा कि easy to maintain होता है